So hello friends, my name is Rushi and you are watching Science Kingdom. तो फ्रेंड्स, क्या आपको भी इस खूबसूरत आसमान को नजदीक से निहारना है? अगर हाँ, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम सीखेंगे कि एक रिफ्रैक्टिंग telescope कैसे बनाएं। उसके लिए हमें चाहिए ये Reducer, ये लेंस है, ये एक Objective Lens है, फिर चाहिए ये Elbows, फिर चाहिए ये पीवीसी ट्यूब्स और आखिर में ये Lenses. अब देखो, सबसे पहले ये ये एक Objective Lens है, इसका Diameter चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है and focal length पैंतालीस सेंटीमीटर है। ये एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है। उसके बाद ये ये EYE piece lens है, इसका Diameter कुछ दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है and focal length तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। ये भी प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है। और सबसे जरूरी बात, ये Equal T, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमको ये Lenses EYE piece में लगाने हैं। हम Lenses कुछ ऐसे लगाएंगे। ये हमारा EYE piece तैयार हो गया। अब ये पीवीसी ट्यूब है ना, इसकी लेंथ बत्तीस इंचेस है और इसका Diameter दो पॉइंट पाँच इंच है और इसकी लेंथ है दस इंचेस एंड इसका Diameter है एक पॉइंट दो पाँच इंचेस। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो लेंस होल्डर है ना, इसे हम यहाँ लगा देते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो Reducer है ना, ये यहाँ लगा देते हैं कुछ ऐसे। उसके बाद ये पाइप भी हम लगा देते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको ये Lenses डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई लिंक पे मिल जाएंगे और ये Reducer भी वहां मिल जाएगा। तो अब हमें चाहिए ये Diagonal. इससे क्या होता है, लाइट नब्बे डिग्री में रिफ्लेक्ट होती है कुछ ऐसे। पर अगर आपके पास ये नहीं है तो घबराने की जरूरत नहीं है, हम ये घर पर भी बना सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक एल्बो चाहिए जो यहाँ फिट हो सके। उसके बाद मैंने क्या किया है, यहाँ टू स्ट्रेट होल्स बना दिए हैं।
और उसके बाद मैंने क्या किया, ये जो हमारी पेन की रिफिल होती है ना, वो यहाँ डाल दी कुछ ऐसे। अब मैंने क्या किया, अब मैंने मिरर का एक टुकड़ा लिया, एक ऐसा, ये आपको फ्रेम मेकर के पास काट कर मिल जाएगा। अब मैंने क्या किया, फेविक्विक की मदद से ये चिपका दिया कुछ ऐसे। ये भी वही काम करता है जो वो Diagonal करता है, और इस रिफिल की मदद से हम एंगल भी एडजस्ट कर पा सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो EYE piece है ना, वो हम यहाँ फिट कर देंगे कुछ ऐसे, और ये हम telescope को अटैच करेंगे। उसके बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। और अब हमारा telescope तैयार हो गया। अब बारी आती है स्टैंड की। उसके बाद हमें ये एक तेल का डिब्बा चाहिए। अब हमें क्या करना है, हमें इसमें एक होल करना है जिससे ये पाइप आसानी से अंदर बाहर जा सके। इस पाइप की इस पाइप का Diameter है टू पॉइंट फाइव इंचेस। आपको कुछ ऐसा होल बना देना है। उसके बाद आपको इसमें सॉइल भी डालनी है। ये बेहद जरूरी है क्योंकि इससे हमारा telescope स्टैंड ज्यादा हिलेगा डोलेगा नहीं। उसके बाद ये पाइप हमें यहाँ डालनी है कुछ ऐसे। कुछ। इसके बाद ये जो एल्बो है ना, हमें यहाँ लगा देना है। ये जो पार्ट है ना, इसको Equal T बोलते हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमें एक ऐसी Equal T चाहिए जो इस पाइप से अंदर बाहर इजीली जा सके, ऐसे। अब हमें क्या करना है, हमें टेप से एक लेयर हमें टेप से एक लेयर तैयार करना है, जिससे क्या होगा, ये यहाँ एकदम फिट बैठ जाएगा, बिल्कुल ऐसे। मैंने ये पहले ही यहाँ बना दिया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ इसे रख देना है ऐसे। तो इसके बाद हमें क्या करना है, बिल्कुल ऐसा ही मैंने यहाँ कर दिया है, बिल्कुल ऐसा टेप से। तो मैं क्या करूंगा, ये यहाँ ऐसा रख दूंगा और ये यहाँ रख दूंगा। अब मैं यहाँ बाकी की चीजें लगा देता हूँ। तैयार हो गया हमारा telescope. ये हैंडलिंग में भी बेहद आसान है, आप इजीली हैंडल कर सकते हो, इसकी डायरेक्शन भी इजीली बदल सकते हो। तो तैयार हुआ हमारा sweet and simple refracting telescope. अगर आपको ऐसे ही interesting knowledge and interesting facts पसंद है तो science किंगडम इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.